एक गांव में एक किसान रहता था। उसका नाम भोला था। भोला को भगवान पर पूरा भरोसा था, मगर वह भगवान से नाराज था। एक दिन मंदिर में जाकर भगवान से कहा, हे भगवान, कभी बाढ़ से तो कभी सूखे से, कभी धूप से तो कभी भोलों से मेरी फसल को नुकसान पहुंचता है। हर बार थोड़ी बहुत फसल खराब हो जाती है। लगता है तुम्हें खेती-बाड़ी की ज़्यादा जानकारी नहीं है। एक बार मुझे मौका दीजिए, जैसे मैं चाहूँ वैसा मौसम हो, फिर आप देखना मैं कैसे अन्न के भंडार भर दूंगा। भगवान ने इसकी प्रार्थना स्वीकार कर ली। भगवान बोले, ठीक है, जैसा मौसम कहोगे मैं वैसा ही मौसम दूंगा, मैं दखल नहीं करूंगा। किसान ने गेहूं की फसल बोई। भगवान से उसने जैसा मौसम चाहा वैसा ही मौसम मिला। तेज धूप, आंधी और ओले उसने आने नहीं दिए। समय के साथ फसल बढ़ी और खेत फसल से भरा हुआ दिखने लगा। मगर जैसे ही फसल पकी तो किसान ने पाया कि गेहूं की बालियां तो मोटी-मोटी थी, मगर उनमें दाना एक भी नहीं था। वह नाराज होकर भगवान के पास गया। भगवान बोले, मेरे भोले भक्त, तुमने अपने खेत के पौधों को तेज धूप, आंधी और ओलों से संघर्ष नहीं करने दिया। इन्हें खुद को ताकतवर बनने तथा फलने का मौका नहीं दिया। इसी कारण वे खोखले रह गए। जिस प्रकार आदमी संघर्ष और मेहनत किए बिना अपने अपने अंदर कोई गुण पैदा नहीं कर पाता, चुनौतियों के अभाव में खुद को सफलता के लायक नहीं बना पाता, उसी प्रकार पौधे भी संघर्ष तथा चुनौतियों के अभाव में अनाज पैदा नहीं कर पाते हैं। वे स्वस्थ तो दिखते हैं, मगर अन्न पैदा करने की ताकत उन्हें नहीं मिल पाती। किसान भगवान की बात का अर्थ समझ गया।